Hello student, welcome back to my channel examतक। Student, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें तथा वीडियो को अपने दोस्तों तक ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो यदि आप बोर्ड की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखें, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इस वीडियो में हम class 10 science के टोटली 60 क्वेश्चन कवर करेंगे। चलिए हम शुरू करते हैं। स्टूडेंट, हमारा पहला प्रश्न है, मैदानी परिस्थिति तंत्र में तृतीयकीय उपभोक्ता हैं। ठीक है, मैदानी परिस्थिति तंत्र में तृतीय उपभोक्ता हैं। चार ऑप्शन है हमारे पास, हरा पौधा, मेढक, ग्रास हॉपर या सर्प। तो म-, मैदानी परिस्थिति तंत्र में हमारे तृतीय उपभोक्ता है सर्प, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा, सर्प। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन, वन पारिस्थितिकी तंत्र में हिरण होते हैं। वन पारिस्थितिकी तंत्र में हिरण होते हैं, यह कौन से नंबर पे आते हैं? उत्पाद या प्राथमिक या द्वितीय या तृतीय। तो वन पारिस्थितिकी तंत्र में जो हिरण होते हैं वो हमारे होते हैं प्राथमिक, यानी कि ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, प्राथमिक। अगला क्वेश्चन चलेंगे हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी पारिस्थितिकी तंत्र के जैव घटक होते हैं। किसी पारिस्थितिकी तंत्र के जैव घटक होते हैं। चार ऑप्शन है हमारे पास, प्रकाश एवं जल, पौधे एवं मृदा, हरे पौधे एवं जल तथा पौधे, जानवर, मनुष्य एवं सूक्ष्म जीव। तो यहाँ से हमारी राइट आंसर हो जाएगी ऑप्शन नंबर डी, पौधे, जानवर, मनुष्य एवं सूक्ष्म जीव। ये हमारे किसी पारिस्थितिकी तंत्र के जैव अपघट्य होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारिस्थितिकी तंत्र में संपादित होने वाली मूल क्रियाएं ऊर्जा प्रवाह या जैव और अजैव वातावरण के बीच आदान प्रदान या अजैव पदार्थों का चक्रीय पथ द्वारा प्रभाव या इनमें से सभी। तो यहाँ से हमारी राइट आंसर हो जाएगी ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, पारिस्थितिकी तंत्र में संपादित होने वाली जो मूल क्रियाएं होती है वो ऊर्जा का प्रवाह होता है, जैव और अजैव वातावरण के बीच आदान प्रदान भी होता है तथा अजैव पदार्थों का चक्रीय पथ द्वारा प्रवाह भी होता है, यानी ऑप्शन नंबर डी यहाँ से आपका सही जाएगा, इनमें सभी। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, क्वेश्चन नंबर 5, बोला कि निम्न में कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र कौन है? यहाँ पे चार ऑप्शन है हमारे पास। बोला कि निम्न में कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र कौन है? फुलवारी, पार्क, जल जीवशाला या इनमें सभी। तो स्टूडेंट यहाँ से हमारी राइट आंसर हो जाएगी ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, पारिस्थितिकी तंत्र में हमारी फुलवारी भी है, पार्क भी है, जीव जल जीवशाला भी है, यानी ऑप्शन नंबर डी यहाँ से हमारा सही जा रहा है इनमें सभी। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। बोला कि कौन से पदार्थ का अपघटन पर्यावरण में नहीं हो सकता है? कौन से पदार्थ का अपघटन जो है वह पर्यावरण में नहीं हो सकता है? प्लास्टिक का, सूखे पत्ते का, मृत जीव का या भोजन का। स्टूडेंट ये क्वेश्चन बहुत ही आसान है, ठीक है, आपको इसका आंसर आपको पता होगा तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर पहले वीडियो को स्किप करके वहाँ से पहले आपको कमेंट बॉक्स में इसका आंसर जरूर लिखें। तो इसका राइट आंसर हो जाएगी ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। प्लास्टिक जो है स्टूडेंट यह अपघटन नहीं है, ठीक है, यह जल्द अपघटन होता ही नहीं है। सूखे पत्ते अपघटन होते हैं, मृत जीव अपघटन होते हैं, भोजन अपघटन होते हैं, यानी यहाँ से ऑप्शन नंबर ए आपका सही जाएगा, प्लास्टिक। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए अगला क्वेश्चन है, बोला कि किसी पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा को ग्रहण करने वाले होते हैं। किसी पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा को ग्रहण करने वाले होते हैं, क्या होते हैं? उत्पाद होते हैं, उपभोक्ता होते हैं, या अपघटनकर्ता होते हैं, या सूक्ष्म जीव होते हैं। तो यहाँ से हमारी राइट आंसर हो जाएगी ऑप्शन नंबर ए, वह उत्पादक होते हैं। सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य के विकिरण ऊर्जा का ग्रहण किसी पारिस्थितिकी तंत्र में किसके द्वारा किया जाता है? ठीक है, सूर्य की जो विकिरण होते हैं उनका ऊर्जा का ग्रहण किसी पारिस्थितिकी तंत्र में किसके द्वारा वह ग्रहण किया जाता है? उपभोक्ता के द्वारा, अपघटक के द्वारा, उत्पादक के द्वारा, या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ से हमारी राइट आंसर हो जाएगी ऑप्शन नंबर सी, उत्पादक के द्वारा। ठीक है, उत्पादक के द्वारा सूर्य के विकिरण ऊर्जा का ग्रहण किसी पारिस्थितिकी तंत्र में किया जाता है। क्लियर है स्टूडेंट? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा आहार श्रृंखला का निर्माण करता है? ठीक है, यह क्वेश्चन एग्जाम में ज़्यादातर पूछा ही जाता है। यहाँ पे हमारे पास चार ऑप्शन है, आपको बताना है कि इसमें से कौन सा जो श्रृंखला है वह आहार श्रृंखला का निर्माण करता है। घास, गेहूं तथा आम, घास, बकरी तथा मानव, बकरी, गाय तथा हाथी, तथा घास, मछली तथा बकरी। तो यहाँ से हमारी राइट आंसर हो जाएगी स्टूडेंट ऑप्शन नंबर बी, घास को खाती है बकरी और बकरी को खाते हैं मनुष्य, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका सही चल जाएगा, घास, बकरी तथा मानव। क्लियर है स्टूडेंट? चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन। बोला है कि निम्न विकल्पों में कौन पारिस्थितिकी तंत्र की संरचना का जैव अवयव नहीं है? ठीक है, पूरा कि इसमें पारिस्थितिकी तंत्र की संरचना का कौन जैव अवयव नहीं है? मृदा, जंतु, पादप या सूक्ष्म जीवधारी। तो ये हमारी जो मृदा है वह पारिस्थितिकी तंत्र के जैव अवयव नहीं है, यानी ऑप्शन नंबर ए हमें यहाँ से सही हो जाएगा, मृदा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा पिरामिड किसी भी परिस्थिति में ऊपर की ओर ही निर्दिष्ट होगा? ठीक है, निम्नलिखित में कौन सा जो पिरामिड है वह किसी भी स्थिति में ऊपर की ओर ही निर्दिष्ट होगा? संख्या का पिरामिड, जैव संतति का पिरामिड या ऊर्जा का पिरामिड या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ से स्टूडेंट हमारी राइट आंसर हो जाएगी ऑप्शन नंबर सी, ऊर्जा का पिरामिड। ठीक है, ऊर्जा का जो पिरामिड है वह किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र में ऊपर की ओर ही निर्दिष्ट होता है। सही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन बोला कि कृत्रिम पारिस्थितिकी परिस्थिति का उदाहरण है। कृत्रिम पारिस्थिति का उदाहरण है कृषि भूमि, मरुस्थल, घास का मैदान या समुद्र। तो कृत्रिम परिस्थिति का उदाहरण है कृषि भूमि, यानी ऑप्शन नंबर ए यहाँ से आपका सही हो जाएगा, कृषि भूमि। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे हम लोग, अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन मैदानी पारिस्थितिकी तंत्र को निरूपित करता है? ठीक है, इनमें से कौन सा जो है वह मैदानी पारिस्थितिकी तंत्र को निरूपित करता है? पहला ऑप्शन है घास, हिरन तथा बाघ। दूसरा ऑप्शन घास, ग्रासहॉपर, मेढक, सर्प, गिद्ध। तीसरा ऑप्शन है घास, जलीय कीट, मछली, सारस या डी इनमें से सभी। तो यहाँ से हमारी राइट आंसर हो जाएगी ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ से स्टूडेंट आपका राइट आंसर हो जाएगा। घास को खाती है ग्रासहॉपर, ग्रासहॉपर को खाता है मेढक, मेढक को खाता है सर्प और सर्प को खाता है गिद्ध, यानी ऑप्शन नंबर बी यहाँ से आपका सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे हम लोग, अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी भी परितंत्र के सभी जैविक घटकों के मध्य एक संबंध होता है, वो कौन सा संबंध होता है? क्या अन्योन्याश्रय से संबंध होता है या उत्पादक उपभोक्ता का संबंध होता है या सहजीवी परजीवी का संबंध होता है या इनमें से कोई नहीं? तो यहाँ से हमारी राइट आंसर हो जाएगी अन्योन्याश्रय का संबंध होता है, यानी ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा, अन्योन्याश्रय का संबंध। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारिस्थितिकी तंत्र के जैविक घटकों में जीवाणु एवं कवकों को कहते हैं। ठीक है, पारिस्थितिकी तंत्र के जो जैविक घटक होते हैं उसमें जीवाणु तथा कवकों को क्या कहते हैं? अपघटनकर्ता, अपमार्जक, सूक्ष्म उपभोक्ता या इनमें से सभी कहते हैं। तो स्टूडेंट पारिस्थितिकी तंत्र के जो जैव अपघटक होते हैं उनमें लोग जीवाणु अब कवकों को अपघटनकर्ता कहते हैं, यानी ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, अपघटनकर्ता। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है, बोला कि पर्यावरण के जैव और अजैव घटकों के बीच ऊर्जा और पदार्थों के आदान प्रदान से किसका निर्माण होता है? परितंत्र का निर्माण होता है या वायुमंडल का या संसार का या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ से हमारी राइट आंसर हो जाएगी ऑप्शन नंबर ए परितंत्र का। ठीक है, किसका निर्माण होता है? परितंत्र का निर्माण होता है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है, किसी जीव के आसपास फैले जैव और अजैव कारक जो उसे प्रभावित करते हैं क्या कहलाते हैं? उसे हम लोग क्या कहते हैं? क्या पर्यावरण वातावरण कहते हैं या संसार कहते हैं या वायुमंडल कहते हैं या इनमें से कोई नहीं कहते हैं? तो यानी किसी भी जीव के आसपास फैले जो जैव और अजैव कारक होते हैं उसे हम लोग बोलते हैं पर्यावरण, यानी ऑप्शन नंबर ये आपका सही हो जाएगा, पर्यावरण। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो पदार्थ जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित हो जाते हैं, ठीक है, जो पदार्थ होते हैं वो जैविक प्रक्रम के द्वारा यदि वो अपघटित हो जाते हैं तो उन पदार्थों को हम क्या कहते हैं? क्या अजैव निम्नीकरण कहते हैं, जैव निम्नीकरण या अक्रिय या इनमें से कोई नहीं? तो स्टूडेंट जो भी पदार्थ होते हैं वो जैव प्रक्रम द्वारा अपघटित हो जाते हैं उसे हम लोग जैव निम्नीकरण कहते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ सही हो जाएगा, जैव निम्नीकरण। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन पर्यावरण मित्र व्यवहार कहलाते हैं? ठीक है, निम्न में से कौन पर्यावरण मित्र व्यवहार कहलाते हैं? बाजार जाते समय सामान के लिए कपड़े का थैला ले जाना, या कार्य समाप्त होने के पर लाइट तथा पंखे का स्विच बंद करना, या माँ द्वारा स्कूटर से विद्यालय छोड़ने के बजाय तुम्हारे विद्यालय तक पैदल जाना, या उपयुक्त सभी। तो स्टूडेंट यहाँ से हमारी राइट आंसर हो जाएगी ऑप्शन नंबर ए, बाजार जाते समय सामान के लिए कपड़े का थैला ले जाना, ये हमारे पर्यावरण मित्र व्यवहार कहलाता है, यानी ऑप्शन नंबर ए यहाँ से आपका सही हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन चलेंगे हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन।
चलिए अगला क्वेश्चन है, बोला कि निम्न में से कौन एक जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित होने वाला पदार्थ है। ठीक है, निम्न में से कौन एक जो है वो जैविक प्रक्रम के द्वारा अपघटित होने वाला पदार्थ है। सूखा घास पत्ता, पॉलीथीन बैग, रबर या प्लास्टिक की बोतलें। स्टूडेंट आपको पता होगा कि जो प्लास्टिक प्लास्टिक जो बैग होते हैं वो अपघटन नहीं होते हैं। रबर या जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटन नहीं होते हैं। प्लास्टिक की बोतलें जैविक अपघटन द्वारा जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटन नहीं होते हैं। यानी यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, घा सूखे घास पत्ते। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, बोला कि प्रकृति में पृथ्वी पर ऊर्जा का मुख्य स्रोत है। कोयला, सूर्य, पानी या लकड़ी। तो यहाँ से हमारी राइट आंसर हो जाएगी ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, पृथ्वी में पृथ्वी में प्रकृति में पृथ्वी पर ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? सूर्य। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरे पौधे कहलाते हैं। हरे पौधे क्या कहलाते हैं? उत्पादक, अपघटक, उपभोक्ता या आहार श्रृंखला। तो हमारे जो हरे पेड़ पौधे होते हैं, हरे पौधे कहलाते हैं उत्पादक, यानी ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, उत्पादक। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला कि निमांकित में कौन जैव अनिम्नीकरण पदार्थ है? निमांकित में कौन जो है वह जैव अनिम्नीकरण पदार्थ है? डीडीटी, कागज, वाहित मल या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ से हमारी राइट आंसर हो जाएगी ऑप्शन नंबर ए, डीडीटी। ठीक है, डीडीटी एक जैव अनिम्नीकरण पदार्थ है, यानी ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा, डीडीटी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन बोला कि ओजोन के एक अणु में कितने परमाणु हैं? ओजोन के जो एक अणु है उनमें कितने परमाणु हैं? एक परमाणु, दो, तीन या चार। तो आपको पता होना चाहिए ओजोन के एक अणु में तीन परमाणु है। ठीक है, ओ थ्री, आपने इसका फार्मूला पढ़ा होगा ओ थ्री। क्लियर है? क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन हमारा है, ऊर्जा का पिरामिड हमेशा खाली स्थान होता है। ऊर्जा का जो पिरामिड होता है स्टूडेंट, वो हमेशा क्या होता है? वह हमेशा स्लोपिंग होता है, यानी ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, स्लोपिंग होता है। ऊर्जा का पिरामिड हमेशा स्लोपिंग होता है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, छब्बीसवां क्वेश्चन है, जैव आवर्धन का मुख्य कारण है। जैव आवर्धन का मुख्य कारण क्या है?
क्या कीटनाशक का उपयोग, या उर्वरक का उपयोग, या पीड़कनाशक का उपयोग, या इनमें से सभी। तो यहाँ से हमारी राइट आंसर हो जाएगी ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी। ठीक है, जैव आवर्धन का मुख्य कारण क्या है? ऊर्जा का, कीटनाशक का उपयोग है, उर्वरक का उपयोग है, पीड़कनाशक का उपयोग है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी यहाँ से आपका सही जा रहा है, इनमें से सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन का मुख्य स्रोत क्या है? क्लोरोफ्लोरो जो कार्बन है इनका मुख्य स्रोत क्या है? एरोसोल, झागदार शेविंग क्रीम, या कीटनाशी, या इनमें से सभी। तो यहाँ से हमारी राइट आंसर हो जाएगी ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी। ठीक है, क्लोरोफ्लोरो जो कार्बन है उनका मुख्य स्रोत एरोसोल भी है, झागदार शेविंग क्रीम भी है, कीटनाशी भी है, यानी ऑप्शन नंबर डी यहाँ से आपका सही जा रहा है, इनमें से सभी। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। विभिन्न मानव गतिविधियों द्वारा, विभिन्न मानव गतिविधियों द्वारा क्या हो रहा है? क्या पर्यावरण का देहांत हो रहा है, या पारिस्थितिकी तंत्र असंतुलित हो रहा है, या स्वपोषी समाप्त हो रहे हैं, या अपशिष्ट पदार्थों की मात्रा बढ़ रही है। तो इसलिए विभिन्न मानव गतिविधियों द्वारा हमा-, हमारी पृथ्वी पर क्या हो रही है? हमारी पृथ्वी पर पारिस्थितिकी तंत्र असंतुलित हो रहा है, यानी ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, पारिस्थितिकी तंत्र असंतुलित हो रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन बोला कि ओजोन स्तर के क्षय के कारण निम्न में क्या प्रभाव पड़ता है? ओजोन स्तर के क्षय के कारण निम्न में क्या प्रभाव पड़ता है? कौन सी प्रभाव पड़ती है? क्या त्वचा कैंसर होती है, क्या मोतियाबिंद होती है, क्या उत्परिवर्तन होता है, यानी इनमें से सभी। तो स्टूडेंट ओजोन स्तर के क्षय के कारण त्वचा कैंसर भी होता है, मोतियाबिंद भी होती है, उत्परिवर्तन भी होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका सही जा रहा है, इनमें से सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि सही आहार श्रृंखला है, सही आहार श्रृंखला है चिड़िया, सांप, घास, या मछली घास गाय, या बकरी घास हिरन, या घास हिरन शेर। तो यहाँ से हमारी राइट आंसर हो जाएगी ऑप्शन नंबर डी, घास खाती है हिरन और हिरन को खाता है शेर, यानी ऑप्शन नंबर डी यहाँ से आपका सही जा रहा है। चलिए अगला क्वेश्चन चलेंगे हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आहार श्रृंखला में कितने प्रतिशत ऊर्जा एक दूसरे पोषी स्तर में स्थानांतरण होता है? ठीक है, आहार श्रृंखला में कितनी प्रतिशत ऊर्जा एक दूसरे के पोषी स्तर में स्थानांतरण होता है? हंड्रेड परसेंट, पचास परसेंट, दस परसेंट या पाँच परसेंट। ठीक है, आहार श्रृंखला में जो ऊर्जा होती है वो दस परसेंट स्थानांतरण होती है। कितनी परसेंट? दस परसेंट, यानी ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा, दस परसेंट। चलिए अगला क्वेश्चन चलेंगे हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, एक पोषी स्तर से दूसरे में स्थानांतरण में, एक पोषी स्तर से दूसरे में स्थानांतरण में क्या होता है? क्या ऊर्जा की मात्रा बढ़ती है, या ऊर्जा की मात्रा स्थिर रहती है, या ऊर्जा की कमी होती है, या इनमें से सभी? तो एक पोषी स्तर से दूसरे में स्थानांतरण में हमारी जो ऊर्जा की मात्रा होती है, ऊर्जा की कमी हो जाती है। ठीक है, जब एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर में स्थानांतरण होता है तो वहाँ पे ऊर्जा की जो मात्रा है वह कम हो जाती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, अधिकतम ऊर्जा किस स्तर पर संचित होते हैं? अधिकतम जो ऊर्जा होती है वह किस स्तर पर संचित होती है? क्या उत्पादक स्तर पर, या प्राथमिक उपभोक्ता में, या तृतीय उपभोक्ता में, या इनमें से कोई नहीं? तो ये अधिकतम जो ऊर्जा होती है वो उत्पादक स्तर पर संचित होते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर ए यहाँ से आपका सही जा रहा है, उत्पादक स्तर पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है, ऊंच पोषी जीवों को आवश्यकता अनुसार भोजन प्रदान करने हेतु निचले पोषी स्तर के जीवों की संख्या अधिक होती है। यह एक आवृत्ति बनाती है। यह कौन सी आवृत्ति बनाती है? ऊर्जा का पिरामिड, या संख्या का पिरामिड, या यह परितंत्र बनाती है, या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ से हमारी राइट आंसर हो जाएगी संख्या का पिरामिड। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से आपका सही हो जाएगा, संख्या का पिरामिड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है, बोल रहा है कि ऊर्जा का प्रवाह होता है। ठीक है, ऊर्जा का प्रवाह होता है दो दिशाओं में, अनेक दिशाओं में, एक दिशा में, या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ से हमारी राइट आंसर हो जाएगी ऑप्शन नंबर सी, एक दिशा में। ठीक है, ऊर्जा का प्रवाह होता है एक दिशा में। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, जैव अनिम्नीकरणीय पदार्थ की मात्रा एक पोषी स्तर से अगले स्तर में क्या होती है? बढ़ती, घटती है, बढ़ती है, या स्थिर रहती है, या इनमें से कोई नहीं होता। तो यहाँ से हमारी राइट आंसर हो जाएगी ऑप्शन नंबर बी, बढ़ती है। ठीक है, जैव अनियमनीकरण पदार्थ की मात्रा जो है एक पोषी स्तर से जब वह दूसरे पोषी स्तर में जाती है, क्या होती है वहाँ पे इंक्रीज हो जाती है, यानी कि बढ़ जाती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। बोला है कि जैव अनिम्नीकरणीय पदार्थों की मात्रा एक पोषी स्तर से अगले पोषी स्तर में बढ़ने की जो प्रक्रिया है वह क्या है? ऊर्जा प्रवाह, आहार जाल, या जैव आवर्धन, या इनमें से सभी। तो स्टूडेंट यहाँ से हमारी राइट आंसर हो जाएगी ऑप्शन नंबर सी, जैव आवर्धन। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। बोल रहा है कि मनुष्य के शरीर में कीटनाशक कैसे पहुंचते हैं? मनुष्य के शरीर में कीटनाशक कैसे पहुंचते हैं? सिर्फ जल से या सिर्फ वातावरण से या अनेक पोषी स्तरों से या इसमें से कोई नहीं। तो मनुष्य के शरीर में जो कीटनाशक पहुंचते हैं वह पहुंचते हैं अनेक पोषी स्तरों से, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका सी सही हो जाएगा, अनेक पोषी स्तरों से। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है, वायुमंडलीय ओजोन हमारे पृथ्वी की किससे रक्षा करता है? ठीक है, वायुमंडलीय ओजोन जो है जिसे हम लोग ओ थ्री बोलते हैं, ठीक है, यह जो है वह हमारी पृथ्वी को किससे रक्षा करता है? सूर्य की ऊष्मा से, बारिश से, या कार्बन डाइऑक्साइड से, या सूर्य की पराबैंगनी विकिरण से। तो ओजोन जो परत होती है वो हमारी पृथ्वी को रक्षा करती है सूर्य के पराबैंगनी विकिरण से, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा, सूर्य के पराबैंगनी विकिरण से। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है, बोल रहा है कि प्राथमिक उपभोक्ता कहलाते हैं। ठीक है, प्राथमिक जो उपभोक्ता होते हैं वह क्या कहलाते हैं? प्राथमिक उपभोक्ता क्या कहलाते हैं? शाकाहारी, मांसाहारी, सर्वाहारी या अपघटक। तो हमारी जो प्राथमिक जो उपभोक्ता होते हैं वह कहलाते हैं शाकाहारी, यानी ऑप्शन नंबर ए यहाँ से आपका सही हो जाएगा, शाकाहारी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे यहाँ हम लोग। अगला क्वेश्चन है, बोला कि मनुष्य एवं तिलचट्टा जो होता है वो निम्नलिखित में से किस श्रेणी के जंतु कहलाते हैं? ठीक है, मनुष्य एवं तिलचट्टा निम्नलिखित में से किस श्रेणी के जंतु कहलाते हैं? शाकाहारी, मांसाहारी, मृतजीवी या सर्वाहारी। ठीक है, मनुष्य जो तिलचट्टा होते हैं वह कहलाते हैं सर्वाहारी। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से आपका सही हो जाएगा, सर्वहारी कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है, किसी परितंत्र के जैव घटक होते हैं। किसी परितंत्र के जैव घटक होते हैं, क्या वह प्रकाश एवं जल होते हैं, या पौधे एवं मृदा, या हरे पौधे एवं जल, या पौधे, जानवर, मनुष्य एवं सूक्ष्म जीव। तो यहाँ से हमारी राइट आंसर हो जाएगी ऑप्शन नंबर डी, पौधे, जानवर, मनुष्य एवं सूक्ष्म जीव या किसी भी परितंत्र के जैव घटक होते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से आपका सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है, हमेशा किसी आहार श्रृंखला का प्रारंभ निम्नलिखित में किसके द्वारा होता है? उपभोक्ता के द्वारा, उत्पादक से, या प्राथमिक उपभोक्ता से, या सूक्ष्म जीव से। तो यहाँ से हमारी राइट आंसर हो जाएगी उत्पादक से। देखिए, ठीक है, किसी भी आहार श्रृंखला का जो प्रारंभ होता है वह होता है उत्पादक से, यानी ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, उत्पादक से।
अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंसुलिन की कमी से होता है, ठीक है, इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग होता है? घेंघा रोग, बौनापन, मधुमेह या इनमें से कोई नहीं। तो हमारी राइट आंसर हो जाएगी ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, इंसुलिन की कमी से मधुमेह होता है, यानी ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा, मधुमेह। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोला कि निम्नलिखित में से कौन उत्पादक है? निम्नलिखित में से कौन उत्पादक है? और आपको पता होता है कि आहार श्रृंखला में जो प्रथम स्थान होता है वो किसका होता है? उत्पादक का। तो निम्नलिखित में से कौन सा उत्पादक है? सर्प, मेढक, ग्रासहोपर या घास? तो यहाँ से हमारी राइट आंसर हो जाएगी ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, घास। चलिए next question, question number forty six, बोला कि निम्नलिखित में से कौन एक आहार श्रृंखला बनाते हैं? निम्नलिखित में से कौन एक आहार श्रृंखला का निर्माण करते हैं? घास, मछली तथा मेढक, शैवाल, घास तथा ग्रासहोपर, घास, बकरी तथा मनुष्य, या गेहूं, आम तथा मनुष्य। तो यहाँ से हमारी राइट आंसर हो जाएगी स्टूडेंट ऑप्शन नंबर सी, घास को खाता है बकरी तो बकरी को खाते हैं मनुष्य। यहाँ से एक आहार श्रृंखला का निर्माण होता है, यानी ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन इसमें हमने पढ़ा भी हुआ है, आपको याद होगा। पढ़े कि ओजोन के एक अणु में परमाणुओं की संख्या होगी, ओजोन के एक अणु में परमाणुओं की संख्या होगी एक, दो, तीन या चार। तो यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, तीन। ओजोन के एक अणु में परमाणुओं की तीन संख्या होती है, कि आपको ओजोन का फॉर्मूला पता होना चाहिए, ओ थ्री, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलीय परितंत्र में उत्पादन के रूप में मुख्यतः होते हैं। जलीय परितंत्र में उत्पादन के रूप में मुख्यतः होते हैं, क्या होते हैं? शैवाल, घास, हरे घास या इनमें से सभी। तो स्टूडेंट यहाँ से आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए शैवाल, ठीक है। जलीय परितंत्र में उत्पादक के रूप में मुख्यतः होते हैं शैवाल होते हैं। अगला क्वेश्चन चलेंगे फोर्टी नाइन क्वेश्चन, बोला कि निम्न में मृतजीवी या अपमार्जक कहलाते हैं। निम्न में मृतजीवी या अपमार्जक कहलाते हैं लोमड़ी, गिद्ध, चील या इनमें से सभी। तो यहाँ से हमारी राइट आंसर हो जाएगी ऑप्शन नंबर डी, यानी लोमड़ी भी मृतजीवी या अपमार्जक कहलाते हैं, गिद्ध कहलाते हैं या चील, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा, इनमें से सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। बोल रहा है कि किसी भी आहार श्रृंखला में प्रथम पोषी स्तर प्रायः किनसे निर्मित होता है? शाकाहारी से, मांसाहारी से, उत्पादक से या परिमार्जक से। तो यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, उत्पादक से, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सबसे ज़्यादा प्रकाश संश्लेषी उत्पाद बनाता है? स्थलीय पौधे, जलीय पौधे, मरुस्थलीय पौधे या इनमें से सभी? तो यहाँ से आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, मरुस्थलीय पौधे जो होते हैं वो सबसे ज़्यादा प्रकाश संश्लेषी उत्पाद बनाते हैं। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन बोला कि प्रकाश संश्लेषण के समय CO2 के साथ कौन सी अभिक्रिया होती है? ठीक है, जब प्रकाश संश्लेषण होती है तो उसमें कार्बन डाइऑक्साइड के साथ कौन सी अभिक्रिया होती है? ऑक्सीकरण, अवकरण, विस्थापन या इनमें से कोई नहीं? तो यहाँ से हमारी राइट आंसर हो जाएगी ऑप्शन नंबर बी अवकरण। ठीक है, जब प्रकाश संश्लेषण होती है तो उस समय कार्बन डाइऑक्साइड के साथ अवकरण अभिक्रिया होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। बोला कि सूर्य के विकिरण ऊर्जा का ग्रहण कौन करता है? सूर्य के विकिरण ऊर्जा का ग्रहण कौन करता है? अपघटक, उपभोक्ता, उत्पादक या इनमें से सभी? तो यहाँ से हमारी राइट आंसर हो जाएगी ऑप्शन नंबर सी उत्पादक। सूर्य के विकिरण ऊर्जा का ग्रहण करता है उत्पादक, यानी ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा, उत्पादक। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है, बोल रहा है कि जल जीवशाला किसके अंतर्गत आता है? ठीक है, जल जीवशाला जो है वो किसके अंतर्गत आता है? प्राकृतिक परिस्थिति के अंतर्गत, कृत्रिम परिस्थिति के अंतर्गत या ए और बी दोनों के अंतर्गत या इनमें से कोई नहीं? तो यहाँ से हमारी राइट आंसर हो जाएगी ऑप्शन नंबर बी कृत्रिम परिस्थिति के अंतर्गत। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। बोले कि अजैव अपव्यय के अंतर्गत कौन आते हैं? अजैव अपव्यय के अंतर्गत कौन आते हैं? भौतिक वातावरण, पोषण, जलवायु या इनमें से सभी? तो यहाँ से हमारी राइट आंसर हो जाएगी ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, अजैव अपव्यय के अंतर्गत स्टूडेंट भौतिक वातावरण भी आते हैं, पोषण भी आते हैं, जलवायु भी आते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ से सही हो जाएगा, इनमें से सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन बोले कि जैविक अपव्यय के अंतर्गत कौन आते हैं? जैविक अपव्यय के अंतर्गत कौन आते हैं? उत्पादक, उपभोक्ता, अपघटक या सभी? तो आपकी राइट आंसर हो जाएगी ऑप्शन नंबर डी। स्टूडेंट देखो, जैविक जो अपघट अपव्यय होते हैं उनके अंतर्गत उत्पादक भी आते हैं, उपभोक्ता भी आते हैं, अपघटक भी आते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा, इनमें से सभी। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। बोला कि उत्पादक भोजन बनाने के लिए क्या करते हैं? उत्पादक जो होते हैं वो भोजन बनाने के लिए क्या करते हैं? प्रकाश संश्लेषण करते हैं, श्वसन करते हैं, वाष्पोत्सर्जन करते हैं या इनमें वह सभी प्रक्रम को करते हैं। तो जिन उत्पादक जो होते हैं वह भोजन बनाने के लिए प्रकाश संश्लेषण करते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका सही जा रहा है, प्रकाश संश्लेषण। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ऊर्जा का प्रवाह खाली स्थान होता है जबकि जैव एवं वातावरण के बीच खाली स्थान पथ होता है। तो यहाँ से कौन सा फिलअप होगा? एक दिवसीय चक्रीय, बहुदिवसीय चक्रीय या एक दिवसीय अचक्रीय या बहुदिवसीय अचक्रीय। तो स्टूडेंट यहाँ से हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक दिवसीय चक्रीय। ठीक है, यहाँ से हम आपको बताते हैं जैसे ऊर्जा का प्रवाह एक दिशीय होता है जबकि जैव एवं वातावरण के बीच चक्रीय पथ होता है, यानी ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोला कि ओजोन गैस का आणविक सूत्र है। ठीक है, ओजोन गैस का आणविक सूत्र हमने आपको बत, बताया है। ओजोन गैस का आणविक सूत्र क्या होता है? ओ थ्री होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा, ओ थ्री। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, स्टूडेंट यह क्वेश्चन आपके लिए है, इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। ग्लोबल, ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस है। ठीक है, ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस है, कौन सा गैस है? O two, N H three या सी ओ थ्री या एन टू। स्टूडेंट इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। ठीक है, आपको इसका आंसर पता हो तब पर भी और नहीं पता हो तो तब पर भी। ठीक है, तो स्टूडेंट यदि आपने हमारी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें।